कि वेल्कम बेग गाईज एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ आज के सेशन में और मैं एक बार फिर हाजीर हूँ आज आज जेनल अबनेस के कोश्चन का प्रेक्टिस सेट लेकर गाईज और जिसा कि आप सभी जानते हैं इस क्लास के माधियम से आप लोग को आर् सभी के टॉप लेवल का मैं सेशन के माधियम सब्सक्राइब करता हूं तो चलिए बिना देरी की वे आज का सेशन स्टाट करते हैं ठीक है तो अंतर जरूब बने रही है और आप सभी का तहे दिल के साथ सकुरू यादा करता हूं क्योंकि आप सभी लोग बहुत बहुत प् सी ग्रंथी इंसूलिन बनाती है ओप्शन ए तिल्ली ओप्शन भी यक्रित ओप्शन सी अगनासा या अप्शन डी प्यूस ग्रंथी बिल्कुल सही जवाब हो गाईज मिला लेजीगा ऑप्शन नमबर सी इस दक रिक्तांस होगा अगनासे ठीक है जिसे पैंक्रियाज भी कहा जाता है इंग्लिस में अगला कोस्चन है कोस्चन नमबर टू है मनिस्यों का रक्त चाप सम्मानेता कितना होता है बहुत इंपोर् होना चाहिए और निम्राप रक्त चाप जो होना होना चाहिए वह असी होना चाहिए यह आपका सुध्य मनिस्यों का एक ब्लड प्रेसर हो गिया अगले सवाल कि बढ़ते हैं कोस्चन नमबर थी है दोस्तों आप लोग के बीच में निम लिखेट निम लिखेट किसी सब्सक्राइब का जनक कहा जाता है निम लिखेट मैंसे किसी आनुवान सब्सक्राइब का जाता है यह होना चाहिए था यह हमारा टाइपिंग मास्टर जो है थोला सब मिस्टेक की हैं इसके लिए माफिच आता हूं चलिए आप लोग बीच है ए में डार्विन आप्शन ब दी मेंडल ऑप्शन दी जो है आपका डी व्रीज तो बताइए सही जवाब क्या होना चाहिए दोस्तों बहुत इंपोर्टेंट सवाल है बिल्कुल सही जवाब है और अगले सवाल नमवर फोर्थ है दोस्तों अगेती जुलसार निमलिखित में से किसका एक समान्य रोग है अप्शन A आलो अप्शन B अदरक अप्शन C बंद गोभी अप्शन D फुल गोभी बिल्कुल करेक्ट आंस होजएगा अप्शन नमवर A इस दे करेक्ट आंस होगा आलो अगले सवाल कर बढ़ते हैं को अप्शन नमवर फिप्ट से दोस्तों आपनों के बिच में जब किसी बस्तों को दोसमांतर समतल दरपनों के बिच रखा जाता है तो बने हुए परतिवींबो को परतिवींबो की संख्या कितनी होगी अप्शन A एक अप्शन B है दो अप्शन C है चार अप्शन D है अनन्त जी बिल्कुल करेक्टांसर हो जागा मिला लेजिए अप्शन D is the करेक्टांसर होगा अनन्त अगले सवाल करें बढ़ते हैं कॉस्छन 6 से घर्षन निमलिखित मेंसे किस से कम किया जा सकता है कथन 1 सतोहों को चमका कर कथन 2 है इस निग्द कारियों के परियोग से कथन 3 है असपर्स के छेत्रपल को कम करके अप्शन A बोलता है केवल 1 अप्शन B बोलता है केवल 2 अप्शन C बोलता है केवल 1 तथा 2 और T बोलता है सभी विकल्प सही है बिल्कुत सही जवाब होगा उसन नमबर 16 दक रिखता हैं सभी दोस्तों आपका केवल 1 तथा 2 ही आपका सही है जो आपका घर्सन को कम करने में मदद करता है कौन सतोहों को चमका कर या सिनिग्द कारियों के परियोग से अगले सवाल के वह बतते है ौसन नमबर 17 है किसी चलती हुई बश्तू की गती को आधा करने पर उसकी खाली जगा है क्या होगा गैजност ओप्सन 1 गती तुर्जा प्रारंभिक का एक बटाचाउ हो जाती है option B, गतिस उर्जा प्रारंभी का चार गुना हो जाती है option C, गतिस उर्जा में कोई परिवर्तर नहीं होता है option D है तवरंद दो गुना हो जाता है तो बताइए सही जवाब क्या हमाच यह बहुत important सवाल है railway का जी बिलको सही जवाब होगा option A, जिद्धा करेक्टांस हो जवाब हो ठीक है गतिस उर्जा प्रारंभी का एक बटा चार हो जाती है अगर कोई बस्तू किसी बस्तू को क्या करते है गति को आधा कर देते हैं तो चलिए अगले सवाल कर बदते है question number 8 है पारा थर्मामेटर के कारिक करने का सिध्धानत क्या है option A, गरम करने पर पदार्थ के घनत में बजलाओ option B, गरम करने पर पदार्थ का बिस्तार option C है पदार्थ का उसमा समंधित पर तीरोज और पदार्थ के दर्मयान में बजलाओ बिल्कुल सही जब होगा option number B is the correct answer को दोस्तों आपका गर्म करने पर पदार्त का विस्तार अगले सवाल के बढ़ते हैं question number 9 है आम तोर पर उप्योग की जाने वाजी floppy discussion chain छमता क्या होती है option A, 2MB, option B, 4MB, option C है 1.44MB और D है 2.44MB बिल्कुल सही जब होगा option number C is the correct answer को दोस्तों 1.44MB चलिए अगले सवाल के रुबरते है question number 10 है निमलिकित मैंसे कौन परचालन यंत्र का व्यवस्थित किये जाते हैं परचालन यंत्र द्वारा व्यवस्थित किये जाते हैं और खथन एक बोलता है memory खथन दो बोलता है processor खथन तीन बोलता है input या output डिवाइस और option आप लोगों को बीच दिया गया है देखिए इस टैप के सवाल जो हैंगा जो काफी trending होगा अभी के date में क्योंकि competition का जो के वल है हाई चुका हाई हो चुका है तो इस टैप के question जो है काफी question जो है आप लोगों को देखे रहे होंगे competition ने यह ट्रेंडिंग है इसलिए important बनता है जिस टैप का ठीक है option A बोलता है के वल एक option B बोलता है एक दो तथा तीन और C बोलता है एक तथा दो और D बोलता है के वल दो तो बताए यह सही जोब क्या होना चाहिए बिल्कुल correct answer जोगा option B is the correct answer जोगा दोस्तो एक दो तथा तीन अगले सवाल की और बढ़ते है question number 11 है निम लिखे तो मैंसे किसका उप्योग फलो को पकाने के लिए किया जाता आप तो ने मैथिलीन, option B, एथिलीन, option C, एसितोन या option D है, मिथेन बिल्कुल सही जोब का option B is the correct answer जोगा एथिलीन का अगले सवाल की और बढ़ते है question number 12 है, गोबर गेस का पर्मु घटक क्या है, option A, प्रॉपेन, option B, ब्यूटेन, option C, मिथेन, या option D, एथिलीन जे बिल्कुल सही जोब का option C is the correct answer जोगा मिथेन, अगले सवाल की और बढ़ते हैं, इस question number 13 है, सेंधान नमक में कौन सा खनीज होता है, option A, जिप्सम, option B, सोडियम, option C, प्रॉपेसियम, option D, मिरिनेसियम जे बिल्कुल सही जोब होगा, option B, आपशन जोगा सोडियम कि अगले सवाल के और बढ़ते हैं जाइज कोस्टन नमर 14 है निम्लिकित मेंसे कौन सा संक्रमन धातू नहीं है ऑप्षन एक्टियम ऑप्षन बी बॉरियम ऑप्षन सी ऑस्मियम ऑप्षन डी है रेडियम अगले सवाल के बोटे को से या से सही है या है काई अप्षन ए आप लोको बताना है इनमें से कौन सा सही है ऑप्षन ए बोलता है है SPM यानिकि Suspendant Particulate Matter वी बूलता है cod Chemical Oxygen Demand C बोलता है SPM Suspendant पर्टिकुलेट मेटर तथा सी ओडी केमिक्नल ऑक्षिजन डिवान दोनों डी बोलता है इन में सब कोई नहीं है बिल्कुल सभाव और सी दा करेक्टांस होगा आपका SPM और CDO दोनों का फुल फॉर्म जो है सईएगा जिसलिए और सी दा करेक्टांस होगा अगले सवाल किरवारते हैं कोस्टन नमबर 16 ने बहुत इंपोर्टेंट सवाल है प्रोजक्ट टाइगर को किस वर्स में प्रारम कि किया गया था आप्षनेट इनिसो तीहंतर अप्षन बी ने सुबरासी सी उनिसो तिरानवे ऑफ़टी इन्यसो बासाथ कि विल्कुल सही जवाब होगा ऑप्षन बर ईजा करेक्टांस होगाँ ने सो त्यांतर में अगले सवाल करवरते हैं कुस्शनवर सेवेंटीन ने नि एक तथा दो सी बोलता है दो तथा तीन और डी बोलता है एक दो तथा थीन अगया अगले सवाल के रबदते कोश्चन नमर 18 है काची पुरम विस्तित किलासनात मंदीर इस वंस के साशनकाल के दोरान बनाया गया था किस साशनकाल के दोरान बनाया गया था काची का जो किलास मंदीर इस वह बताना है उप्षण ए चोल उप्षण दी पांड़े उप्षण सी चेरस या उप्षण डी पल्लाव बिल्कुल सही जो होगा उप्षण नमबर डी जखरेक्टन सकते उस तो पल्लाव अगले सवाल के पर बढ़ते हैं कोस्चन नमबर नाइंटीन है निम लिखे तो मैं ऐसे किसे इलक्ट्रोन का विसकार किया किसने अविसकार किया था बहुत इंपोर्टेंट सवाल है अप्षण ए आर्किमिली जो अप्षण भी रुवाल आमून्स अप्षण सी बोलता है जे जे अगले सवाल कर बढ़ते हैं कोस्चन नमबर क्वेंटी है हिम गॉल्ड कप किस खेल से संबन दी थे अप्षण ए क्रिकेट अप्षण भी मुक्यमाजी अप्षण सी होकी अप्षण डी बॉली वॉल बिल्कुल सही जाओब होगा अप्षण नमबर सी जा करेक्ट अप्षण होगा होकी से अगले सवाल कर बढ़ते है कोस्चन नमबर 21 है निम लिखे तो मैसे कौन सा युगम सही नहीं है अप्षण ए संजिक्त पानी गरही और इसी निर्थ अप्षण बी बोलता है सिव कुम बी जा करेक्टर अप्षण सिव कुमार सर्मा बासूरी से संबंधित नहीं है बाद बकी संजुक्त पानी गरही और इसी से संबंधित है तो राजा रवी बर्मा चितरकार से और उस्ताज विलायत खां सितार से अगले सवाल कर बोते है कोस्चन नमबर 22 है गाई डीजल रे अगले सवाल कर बोड़ते है कोस्चन नमबर 22 है खुलम खुला किस परसिद अविनिता की आत्म कता है अप्षण सत्रूगन सिन्ना अप्षण बी बोलता है मिथुन चकरवर्ती अप्षण सी बोलता है जितेंद्र और डी बोलता है रिसी कपूर रिसी कपूर होना चाहिए तो बताइए सही जवाब क्या होना चाहिए 23rd का गाईज तो गिल्कुल सही जवाब होगा अप्षण नमबर D is the correct answer अपका रिसी कपूर का अगले सवाल है क्यों बढ़ते है कोस्चन नमबर 24 है स्वतंत्र भारत में पहले आम चुना कब आउजित किएंगे तो बहुत इंपोर्टेंट सवाल है अप्षण ए उनने से काउन बाउन में अगले सवाल के बढ़ते हैं कोस्चन नमबर 25 है निम लिखित मैसे जल में किस परदूसक के कारण मेनी मिना माता रोग इसे मिनी माता भी कहा जाता है होता है अप्षण सेल्मोनेला ऑफ्षण बी है मिठाइल भकरी ऑफ्षण सी है सीसा और डी बोलता है पर क्लोरेट तो बताइए सही जवाब क्या होना चाहिए दोस्तों बिल्कुल सब्सक्राइब ऑफ्षण नमबर 20 करेक्टांस हो जागा है मिला लिजीगा है न मिठाइल भर करी यह आपका कारण है मिनी माता रोग का ठीक है जल में परदूसक के रूप में यह काम करता है मिठाइल भर करी तो आज का सेशन हमारा टोटल समाप्थ हो चुका है टोप 20 कोस्टन जीएस का मैंने जीए जनल अवरनेस का आप लोग करवा दिया है जो कि बहुत इंपोर्टन टोल निवाएगी आप लोग का और प्यों सब्सक्राइब करता हूं और आप लोगों ने हमारे पिछले वीडियो को बहुत प्यार दिया है इसके लिए मैं एक बा आप लोग बनाई रखिएगा लाइक शेर जरूर कर देजिएगा ठीक है फिर मिलते हैं नेक्स सेशन में तब तक के लिए जाज़े देजिए जैहिंज जैभारा